सभी को नमस्कार। आज की वीडियो में हम रूल्स फॉर स्पेलिंग जानेंगे, जिसका पार्ट वन आज हम करेंगे और आने वाली वीडियोस में हम दूसरे जो रूल्स हैं वो जानेंगे। पहला है क्यू के तुरंत बाद सदैव यू आता है। For example Q U double E N queen, Q U E S T I O N question, Q U I T E quite, Q U A L I T Y quality और ऐसे और बहुत सारे शब्द हैं जिसमें हमेशा क्यू के बाद यू ही आता है। रूल नंबर दो, जब किसी शब्द में फुल जोड़ा जाए तो फुल का एक एल कम हो जाएगा। एग्जाम्पल आपके सामने है, टी आर यू टी एच, उसमें फुल जोड़ते हैं तो T R U T H F U L हो जाता है, एक एल इसका कम हो गया। H A R M plus F U double L, H A R M F U L harmful हो जाएगा। C H double E R plus F U double L cheerful, C H double E R F U L हो जाएगा। और ऐसे ही faith, F A I T H, उसमें फुल जोड़ते हैं एफ यू डबल एल तो faithful, F A I T H F U L हो जाएगा। रूल नंबर तीन, यदि किसी शब्द के अंत में डबल एल हो और उसमें अन्य कोई शब्द जोड़ा जाए तो प्रथम शब्द में एक एल रह जाता है। For example all plus most, अगर इसको हम जोड़ते हैं तो A L M O S T almost हो जाता है, एक एल यहाँ पे कम हो गया। डब्ल्यू ई डबल एल, उसमें अगर कम जोड़ते हैं तो W E L C O M E welcome हो जाता है। ए डबल एल, उसमें रेडी जोड़ते हैं तो A L R E A D Y already हो जाता है। और ऐसे ही एफ यू डबल एल, उसमें fill F I double L जोड़ते हैं तो F U L F I double L fulfil हो जाता है। रूल नंबर चार, यदि किसी शब्द के अंत में एल हो और उससे तुरंत पहले कोई वोवेल आया हो तो सफिक्स लगाते समय एल डबल कर दिया जाता है। For example T R A V E L plus E D, तो ये डबल एल हो जाएगा, T R A V E double L E D travelled. ऐसे ही क्वारल, उसमें ई डी जोड़ते हैं तो क्वारल का एल जो है वो डबल हो जाता है, जैसे Q U A double R E double L E D. और ऐसे ही L E V E L level, उसमें ई डी सफिक्स जोड़ते हैं तो L E V E double L E D levelled हो जाता है। और ऐसे ही लेबल में ई डी जोड़ते हैं तो L A B E double L E D labelled हो जाता है।
रूल नंबर पाँच, यदि किसी शब्द में W E double L well या W I double L will well या विल जोड़ा जाए तो डबल एल कम नहीं होता, उसमें से डबल ही रहता है। For example good plus will goodwill F A R E fare plus W E double L तो यहाँ देखिएगा कि डबल एल जो है वो सेम रहता है। F A R E W E double L farewell ऐसे ही अन उसमें वेल जोड़ा जाता है तो अनवेल हो जाता है और फ्री में विल जोड़ा जाता है तो फ्री विल हो जाता है। ऐसे और भी आप एग्जाम्पल ले सकते हैं। That's all for today. Thank you. मिलते हैं अगले पार्ट के साथ।